नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल यूट्यूब के माध्यम से ये कोरोना वायरस के संबंध में बड़ी भ्रांतियाँ पैदा हुई हैं। आप देख सकते हैं भारतवर्ष में इस तरह की कई महामारियाँ आई और हमारे यहाँ जो भी चीज़ें प्राप्त थी प्राकृतिक तौर पर, उनका ही प्रयोग करके हमारे आयुर्वेदाचार्यों ने उनको जड़ से उखाड़ फेंका। जैसे प्लेग प्लेग वटी बनाने के बहुत सारे आयुर्वेद में फार्मूले हैं। माता, बड़ी माता, वो भी हमारे यहाँ ठीक हुआ। टीबी टीबी की भी हमारे यहाँ ही आयुर्वेदाचार्यों ने बहुत सारी दवाइयाँ असरकारी बनाई और उसको समूल नष्ट किया। अब ये एक कोरोना वायरस उत्पन्न हो गया है। बड़ी घबराहट है। नाना प्रकार की आपने देखा होगा आज, आज तक चैनल पे और दूसरी चैनलों पे लोग नकली सैनिटाइजर बना रहे हैं, कोई कुछ बना रहा है, सब अपना <clears throat> गोरख धंधा चालू हो गया है। मैं आपको बड़ी सरल सरल चीज़ें बता देता हूँ जो आपके घर के आसपास उपलब्ध हैं और आप उनसे इससे बचा जा सकता है। पहले तो मैं आपको अपने घर में एक मट्टी का पात्र लीजिए या तांबे का पात्र। तांबे का पात्र अच्छा रहता है क्योंकि तांबे के पात्र में ही धूप देना चाहिए। ये <clears throat> जंगली कंडे हैं, ये देखिए, ये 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 रखा हुआ ना, ये जंगली जो गिरे हुए मिल जाते हैं, उनकी खासियत ऐसे दिखेंगे ये ये उसके उल्टा वाला भाग है, इसमें ये मट्टी लगी रहेगी, ये ये मिल जाते हैं बाजार में। ये आप अपने आसपास इकट्ठा कर लीजिए, आपका दूध वाला कोई भी ला के दे देगा। ये मिल जाए, नहीं तो ये ये थोड़ा दुर्लभ है, ये नील गाय की और इसमें हिरन की लेंडी मिली हुई है। आपने देखा होगा कि टीबी के पेशेंट को ठीक करने के लिए पहले बकरी के कोठे में बांधा जाता था, देखा होगा आपने, ऐसा कहते हैं आयुर्वेदाचार्य कि टीबी रोग ठीक हो जाता है। तो ये बकरी की मेंगनी मिल जाए, अगर ये कंडे नहीं मिलते बकरी की मेंगनी ले लीजिए, या ना मिले तो ये नीलगाय हिरन की खैर आपको नहीं मिल पाएगी, हमको तो मिल जाती है। महेश्वर धूप हम जो बनाते हैं, ये रखी हुई है महेश्वर धूप। हालांकि इसमें मैंने सब चीज़ें डाल दी हैं, फिर भी आप अपने घर पे कैसे प्रयोग करना है, हर आदमी महेश्वर धूप ले नहीं ले, ये आपकी इच्छा है। इसमें मेरे ये सब गाय का कंडा, घी और सफ़ेद पलाश, ऐसी बहुत सारी दिव्य चीज़ें मैंने कई बार बता चुका हूँ। ये मैं बनाता हूँ, इसके कारण धूप तो बहुत ही अच्छा है, नहीं करें तो आप अपने घर पे देख लीजिए। कंडा ले लीजिए, ये है गूगल बाज़ार में मिल जाती है, शुद्ध गूगल इस तरह से दिखेगी आपको, इसको पीस लीजिए।
ये कपूर, देसी कपूर लेना है, बाज़ार वाला केमिकल कपूर नहीं। <clears throat> ये अजवाइन का फूल, अजवाइन का फूल भी बाज़ार मिल जाता है। अजवाइन का फूल बहुत बड़ा एंटीबायोटिक है मित्रों। अजवाइन है ही, देखो पेट के रोग ठीक करती है। इसका फूल बहुत तीव्र एंटीबायोटिक है और इस तरह के वायरस को मारने और भगाने के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। और ये है गंधक, ये पिसी हुई गंधक है, बाज़ार में केमिकल वाले क्या मिल जाएगी। ये पुराने ज़माने में जब हमारे यहाँ शल्य चिकित्सा करते थे आयुर्वेदाचार्य, या उसके बाद में भी जब तक ये आपका हमारे यहाँ पे एक रोग फैलता था धनुर्वात, उसको ठीक करने के लिए या ऑपरेशन थिएटर में बहुत अभी तक थोड़े साल तक, मतलब अभी अभी तो ये सब चीज़ें नई आ गई, आज से 10-20 साल तक ऑपरेशन थिएटर को एंटीवायरस बनाने के लिए या जिससे टिटेनस रोग को भगाने के लिए उस रूम में, उस कमरे में गंधक को जलाया जाता था। हाँ, उसकी धुनी दी जाती थी कंडे पे। ये आयुर्वेद में लिखित है। गूगल, अजवाइन के फूल और कपूर, इन सबको मिला लेते। इसमें ये तो ये ये चीज गूगल और कपूर तो बराबर मिला लें। अजवाइन का फूल जैसे मान लीजिए 25-25 ग्राम ये दोनों चीज़ें मिलाई है आपने, 50 ग्राम हो गया, तो इसमें 10 से 15 ग्राम अजवाइन के फूल मिला दीजिए और 5 ग्राम, केवल 5 ग्राम गंधक, क्योंकि इसको जलाने से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, तो वो हमको नुकसानदायक तो नहीं है, पर थोड़ा सा घबराहट पैदा होती है, इसीलिए सब वायरस को मार देती है। तो इन चार चीज़ को मिला के एक पाउडर बना लिया, रख लिया। अपन ने ऐसा एक कंडा ले लिया। अब देसी कंडा मिल जाए किस्मत से तो ठीक मिल जाता है, थोड़ा प्रयास करो, संसार में क्या नहीं मिलता, भगवान उतर जाता प्रयास से, तो ये तो कंडा है। इसको तांबे के पात्र पे जला दीजिए और इन चारों चीज़ों का मिश्रण, मैंने आपको इसकी मात्रा कब रखी है, 5 ग्राम बस ये रखिए, 15 ग्राम ये रखिए अजवाइन का फूल, और 25-25 ग्राम इन दोनों को मिला लीजिए, कपूर और गूगल। ये आपका एंटीबायोटिक चीज़ तैयार हो गई मित्रों। ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं। आप सवेरे और इसको जब दें तो आप ओम नमः शिवाय का जाप कर लें। महाकाल, महाकाल ने देखो हाथ जुड़वा दिए सबके, हैं, सबको सात्विक भोजन खाना सिखा दिया, धूप घर में कराना सिखा दिए, ये सब महाकाल का काम है। तो आप ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए ग्यारह बार इसको जला के घर में और अपने खिड़की दरवाजे बंद करके दस पाँच मिनट बाहर चले जाइए। ऐसी जगह रखिए कि चारों तरफ़ आपका धुआँ पहुँच जाए। और एक दस से पंद्रह मिनट में पूरे घर में धुआँ हो जाएगा। इसके बाद आप खिड़की दरवाजे खोल दीजिए, आपका पूरा घर एंटीबायोटिक हो गया। ये काम करना चाहिए आपको। सरल है, घबराना बिल्कुल नहीं चाहिए। इस बहुत सरल है। गंधक भी मिल जाता है, गंधक की डिगली मिलेगी तो पीस लीजिए। ये तो एक काम हो गया। अब दूसरा काम बताता हूँ, आप लोग सब जानते हैं कि जब हमारे पास सब है, आप लोग ध्यान नहीं देते, बस इसका दुख होता है। शमशान में हम जाते थे तो वहाँ से जब वापस आते थे नहा के तो एक नीम की पत्ती तोड़ लेते थे और उसको थोड़ी सी मुँह में चबा लेते थे और थोड़ी सी हाथ में लेके जिस मृतक के घर का कोई सदस्य गया, उसके घर आके बाहर आग जलती रहती थी, हमारे दोनों पैरों पे उसको लगा के, सिर पे लगा के उसका पानी छिड़क के और उस आग में रख देते थे, जिससे कि जितने भी वायरस शमशान से आए वो वहाँ मर जाएँ। कितनी सरल बात है, आप इसको समझिए, नीम में बहुत ताकत है। माता निकलती थी तो नीम की डगान घर में बाँध दी जाती थी और जिसको माता हुई है उसके बाजू में रख दिया जाता था। एंटीबायोटिक किसी को फैले नहीं। आप इसके साथ चाहे तो नीम की पत्ती भी मिला दें। नीम की पत्ती खूब गिर रही है इस समय, पीली वाली नीम की पत्ती बहुत तेज होती है, उसको कूट पीस के इसमें मिला दीजिए। ये हो गया एंटीबायोटिक तैयार। इसके अतिरिक्त अब आपको करना क्या है, <clears throat> ये है रोसा घास ऑयल, कहीं मिल जाए आपको। ये ये रोसा घास का शुद्ध तेल है। ये अगर आप इसमें चार बूंद और डाल देते हैं, पूरा घर महक जाएगा। और ये बहुत बड़ा रोसा घास ऑयल एंटीबायोटिक होता है। पुराने समय में वैद्य लोग इसको हाथ में लगाते थे जो शल्य क्रिया करते थे। ये वो काम की चीज़ है। अब आपको बताता हूँ क्या बनाना, सैनिटाइज़र। सैनिटाइज़र बनाने के लिए कुछ नहीं है, आप बाज़ार से सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट अल्कोहल मिलता है केमिकल शॉप वालों के यहाँ। अल्कोहल की एक शीशी खरीद लाइए, मिल जाता है आधा लीटर की, एक लीटर की अल्कोहल की शीशी। कोई घबराने की ज़रूरत नहीं, अल्कोहल की एक शीशी खरीद लाइए। उसमें हमारे घर में जो पिसी हल्दी होती है उसको मिला के हिला लीजिए, ये बन गया सैनिटाइज़र। इसको बढ़िया हाथ पे लगाइए, मुँह चेहरे पे लगाइए। इस बढ़िया सैनिटाइज़र आपको बाज़ार में भी नहीं मिलेगा। ये बढ़िया सैनिटाइज़र बन गया। ये आप अल्कोहल ले आए और उसमें बढ़िया हल्दी मिला दीजिए। पुराने समय में इसका उपयोग होता था, पुराने समय में शल्य शल्य अस्त्रों पर इसको लगाया जाता था। ये हो गया सैनिटाइज़र। तो घबराते क्यों आप? और इस तरह नहीं बनता तो ये हमारी महेश्वर धूप है, इसमें सब चीज़ें डली हुई है।